और नहीं मोदी को कुर्ची पर बैठ करके सत्ता सूख भोगना है अगर मैं दिन रात काम करता रहा हूँ तो वो सिर्फ और सरफ मेरे 140 करोड परिवार जनों के लिए कि राम लला अपने घर आएंगे तो ये होकर रहता है हारत दुनिया की सबसे तेज गती से बढ़ने वाली अर्थ व्यवस्ता बन जाता है मोदी को आपसे वोट लेकर अपने परिवार के लोगों के लिए कुर्सी और अपने परिवार के लोगों के लिए बैंक बैलेंस की व्यवस्ता नहीं करनी है मोदी का तो परिवार एक सो चालीस करोड देश वासी है और नहीं मोदी को कुर्सी पर बैठ करके सत्ता सूख भोगना है 23 साल से पहले मुख्य मंत्री के रूप में और अब प्रधान मंत्री के रूप में आपने मुझे सेवा का मोका दिया है मैंने एक दिन भी मेरे लिए कभी उप्योग नहीं किया है अगर मैंने कुछ किया है अगर मैं जिया हूँ अगर मैं दिन रात काम करता रहा हूँ तो वो सिर्फ और सिरफ मेरे 140 करोड परिवार जनों के लिए इसलिए मोदी की गारंटी का मतलब होता है गारंटी पूरी होने की गारंटी जब मोदी कहता है ति आर्टिकल 370 को खत्म किया जाएगा तो ये होकर रहता है जब मोदी कहता है कि राम लला अपने घर आएंगे तो ये होकर रहता है जब मोदी कहता है कि हमारी अर्थ ववस्ता मजबूत होगी तो भारत दुनिया की सबसे तेज गती से बढ़ने वाली अर्थ ववस्ता बन जाता है ये यही तो है मोदी की गारंटी